आज हम बनाएंगे most demanded recipe of chicken changezi, यानी कि चिकन चंगेज़ी हम बनाएंगे एकदम झटपट से और बहुत ही आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं घर के मसालों से, और इतनी टेस्टी लगती है कि आप उंगलियां चाट जाएंगे। तो इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं, मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबाएं। आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं फेसबुक पे। तो चलिए इसको बना लेते हैं हम जल्दी से। तो इस रेस्टोरेंट स्टाइल रेसिपी को बनाने के लिए हम एक कढ़ाई ले रहे हैं, उसमें हम डाल देते हैं तीन से चार बड़े कप भर के पानी को, और साथ ही में यहाँ पे डाल देते हैं टमाटर को। अच्छे लाल टमाटर होने चाहिए, बड़ा टमाटर है तो आप दो डालिए और अगर छोटे-छोटे हैं तो आप तीन से चार डाल सकते हैं। साथ ही मैं यहाँ पे एक बड़ी गट्ठी में प्याज का डाल देती हूँ और मैंने इसको काट लिया है। और यहाँ पे एक टुकड़ा अदरक का डाल देते हैं, दो तीन हरी मिर्चें आप डाल लें, बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होनी चाहिए। साथ ही मैं यहाँ पे हैंडफुल आप ले लीजिए लहसुन और इसको डाल देते हैं इसके अंदर। और अब हम इसको ढक के पकाते हैं, ज़रा दो मिनट के लिए पहले पका लेते हैं। दो मिनट के बाद आप देखेंगे टमाटर हल्के हल्के से पके हैं। साथ ही मैं यहाँ पे मैं डाल देती हूँ दो बड़े चम्मच भर के मूंगे या फिर जो वाटर जो मेलन सीड्स होते हैं वो, और साथ ही मैं यहाँ पे काजू डाल देते हैं दो चम्मच। तो दोनों चीज़ें दो दो चम्मच डाली हैं और इसमें डाल इसको रख के अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए पका लेते हैं। पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए टमाटर ना इस तरीके से गल चुका है, बिल्कुल अच्छे से गल गया है। हमें बस इतना ही इसको पकाना है। और अब आप गैस बंद कर दें और इसको ठंडा करके आप अच्छे से ब्लेंड कर लें। पानी आप साइड हटा दीजिएगा। तो अब मैंने एक बाउल ले लिया है, इसमें ऑलरेडी मैंने सैलड बनाया था, मैंने वही बाउल यूज़ किया है क्योंकि इसमें जूसेस होंगे। तो अब मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच दही डाल देती हूँ, एक चम्मच छोटा वाला मैंने बेसन डाल दिया है यहाँ पे, एक छोटा चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। साथ ही मैं यहाँ पे कसूरी मेथी डाल देती हूँ एक चुटकी, एक चुटकी मैंने यहाँ पे हरा धनिया भी ऐड कर दिया है। अब हम यहाँ डालते हैं एक छोटा चम्मच चाट मसाला का, एक छोटा चम्मच से भी कम मैंने यहाँ लाल मिर्ची पाउडर लिया है, ये कश्मीरी मिर्ची पाउडर है, आधी छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर आप डाल दें इसमें, और आधी छोटी चम्मच आप कोई भी चिकन मसाला डाल दें। थोड़ा सा मैं नमक डालूंगी क्योंकि चाट मसाला में ऑलरेडी बहुत नमक होता है और नमक को हमें यहाँ पे थोड़ा सा कंट्रोल करना होगा। तो यहाँ पे मैंने नमक थोड़ा कम डाला है और यहाँ पे मैं आधा नींबू का जूस डाल देती हूँ और इन सबको हम अच्छे से चला लेते हैं। तो रंगत के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी कश्मीरी मिर्ची ज़्यादा डाल दी है और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला भी ज़्यादा डाल दिया है। और अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं।
अगर आपको लग रहा है बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहा है तो आप ना ज़रा सा गर्म पानी मतलब बहुत ही ज़रा सा गर्म पानी आप इसमें डाल दें। ये तो मैंने आधा चम्मच गर्म जो है पानी डाल दिया है इसके अंदर और इसको आप चला लें। साथ ही मैं यहाँ पे तो अभी मुझे थोड़ा सा और पानी डालने की ज़रूरत पड़ गई है तो मैं इसको चला लेती हूँ। साथ ही मैं यहाँ पे मैं डाल देती हूँ एक बड़ा चम्मच भर के सरसों का तेल का और इसको भी हम अच्छे से चला लेते हैं। तो जितने मसाले हैं आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो ये हो गई हमारी तैयार। इसमें थोड़ा सा मैंने और पानी मिला लिया था और अब मैं चिकन इसमें डाल देती हूँ। तो दही मेरे पास नहीं था तो मैंने थोड़ा पानी ही मिला लिया इसमें और चिकन को मैं अच्छे से मैरिनेट कर लेती हूँ। तो मैरिनेट करने के बाद अब हम ले आते हैं इसको एक पैन में तेल डालिए थोड़ा सा और इसको इसमें प्लेस कर देंगे। ये देखिए, अच्छे से प्लेस हो गया है। अब आपको मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे आपको इसे पकाना होगा। तब तक हम तैयारी करते हैं इसके ग्रेवी की। ग्रेवी के लिए एक बड़ा चमचा भर के मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है। साथ ही मैं यहाँ पे तेज पत्ता डाल देती हूँ दो दो हरी इलायची मैं डाल देती हूँ। एक बड़ा टुकड़ा मैंने दालचीनी का डाला है इसमें। और इसके साथ साथ मैं यहाँ पे चार से पाँच लौंग इसमें डाल देती हूँ। तो गैस ग्रेवी बनाने के लिए हमें इतने मसाले की ज़रूरत पड़ेगी और ग्रेवी अच्छी होगी तो ओवरऑल रेसिपी भी बहुत अच्छी बनेगी। तो अब हम इसे लो फ्लेम पे पकाते हैं। साथ ही में यहाँ पे डाल देते हैं कुछ मसाले, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच मैंने डाला है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का, एक छोटा चम्मच मैंने डाल दिया है यहाँ पे धनिया पाउडर का और इन सबको मैं जल्दी जल्दी चला लेती हूँ ताकि ये मसाला जले ना। चाहें तो आप गैस बंद कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि बहुत तेज़ हो चुकी है आँच तो आप इसको बंद कर सकते हैं। और अब मैं यहाँ पे जो ये जो मैंने तंदूरी वाला मसाला बनाया था वो रह गया था चिकन का, वो मैं इसमें डाल देती हूँ। तो ये मसाला बहुत ज़रूरी है, अगर नहीं बचा है तो आप इसको थोड़ा पानी डाल के बचा लें। साथ ही मैं यहाँ पे टमाटर प्याज जो हमने उबाल के रखे थे वो हमने पीस लिए हैं और इसको मैं इसमें डाल देती हूँ। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, जो हमने टमाटर प्याज पीसा है वो अच्छे से स्मूथ होना चाहिए। और अब हम इसको इसमें मिला लेते हैं अच्छे से। तो अभी से ही ग्रेवी एकदम से गाढ़ी सी लगने लगी है। चलिए देख लेते हैं हम चिकन का हाल। तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे चिकन जो है पक चुका है, इसने पानी भी छोड़ा है और चिकन देखिए इतना पका है, ये करीबन 92 परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट ये पक चुका है। और ये जो पानी है, ये पानी हमें बहुत काम आने वाला है।
तो इसको मैं इसमें डाल देती हूँ। ध्यान रखेंगे कि अभी हम चिकन नहीं डाल रहे हैं, अभी सिर्फ इसका ये जो पानी बचा है वो डाल देते हैं। इससे हमारी ग्रेवी बहुत टेस्टी बन जाती है और सारे फ्लेवर आ जाएंगे, तो ग्रेवी भी बहुत मज़ेदार बनेगी। तो अब मैंने इसको अच्छे से चला दिया है। गैस की फ्लेम मैं थोड़ी सी कम कर देती हूँ और इसको ढक्कन लगा के तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो तब तक हम चिकन देख लेते हैं। ये देखिए पानी बिल्कुल सुखा दिया था हमने। अब मैं जलता हुआ कोयला डाल देती हूँ ताकि इसमें ना तंदूरी जैसा इफ़ेक्ट आ जाए। ऊपर से थोड़ा सा तेल आप इसमें डाल दें और इसको ढक्कन लगा के आप साइड में रख दें बिल्कुल। तब तक हम ग्रेवी बना लेते हैं। तो ग्रेवी आप देखेंगे अच्छे से गाढ़ी हो गई है काफ़ी। अब मैं यहाँ पे डालती हूँ एक चौथाई कप दूध का और अब मैं इसको अच्छे से चला लेती हूँ। और अब मैं ढक्कन लगा के इसको दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो दो से तीन मिनट के बाद हाई फ्लेम पे जैसे हमने पकाया है, तो अब मैं इसको देखूंगी तो ये देखिए बिल्कुल फटा फटा सा टेक्सचर आ गया है, तेल ऊपर आ गया है, अच्छे से पक गया है, ये ग्रेवी एकदम बढ़िया सी हो गई है। अब आप इसको जितनी भी साइड्स हैं इसको आप क्लीन कर लें और ये देखिए बिल्कुल बढ़िया सी ग्रेवी बिल्कुल तैयार हो गई है। तो जैसे ये बॉइलिंग हो रही है इसमें ही मैं डाल देती हूँ मलाई। तो बड़े दो बड़े चम्मच भर के आप इसमें मलाई डाल दें। साथ ही मैं यहाँ पे इसको पहले चला लेते हैं ताकि मलाई फटने ना पाए। साथ ही मैं यहाँ पे एक बटर का टुकड़ा डाल दें बड़ा सा, थोड़ा सा और डाल देते हैं बटर। आप चाहें तो और भी ज़्यादा डाल सकते हैं, इतना काफ़ी है वैसे। और यहाँ पे मैं एक चुटकी ले लेती हूँ कसूरी मेथी को, उसको भी ऐसे ही डाल देते हैं और इसको हम मिला लेते हैं। तो ये धुंगार वाला जो चिकन है ये रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर इसको डाल देते हैं। तो ग्रेवी इसकी बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और अगर पतली है तो आंच बढ़ा के आप मलाई डालने से पहले आंच बढ़ाएं और इसकी ग्रेवी को गाढ़ा कर लें। और अब हम इसको चला लेते हैं चिकन के साथ। तो एकदम डालते के साथ ही ना चिकन में को और इसको ग्रेवी को, ये देखिए कलर एकदम से चेंज हो गया है। अब हम इसको साइड कर लेते हैं चमचे को और इसको मैं ढक्कन लगा के दो मिनट के लिए पका लेती हूँ और फिर ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। दो मिनट के बाद ये देखिए सर्व करने के लिए एकदम रेडी हो गया है, एकदम मज़ेदार चिकन चंगेज़ी, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल जैसे आप बड़े होटल्स में या रेस्टोरेंट में खाते हैं, बिल्कुल वही वाला फ्लेवर, बिल्कुल ऑथेंटिक फ्लेवर आपको ज़रूर पसंद आएगा। इसको चावल के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ या रुमाली रोटी के साथ भी आप इसको सर्व कीजिए, बहुत मज़ेदार है।
और एक बार बनाएँगे आपको ज़रूर पसंद आएगी। ऊपर से थोड़ा सा इसमें धनिया मैंने ऊपर से रख देती हूँ, साथ ही मैं हरी मिर्ची लगा देती हूँ और यहाँ पे अदरक के कुछ टुकड़े मैं इस तरीके से डाल देती हूँ और ये बटर। तो लीजिए बन गया हमारा एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन चंगेज़ी एकदम तैयार। इसकी प्लेटिंग भी बिल्कुल वैसी ही। रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, मुझे कमेंट करके बताइए।